हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल DK PathShala में स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देख लिया होगा, दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपका ntpc cbt-2 exam date के बारे में। क्योंकि दोस्तों इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, उसमें दोस्तों साउंड प्रॉब्लम आ रही थी, तो इसी वजह से इस वीडियो को दोबारा आपका अपलोड किया जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और दोस्तों पहले आपको बता दूँ कि दोस्तों जो आपका ntpc cbt-2 exam होने वाला है, उसके लिए दोस्तों हमारे चैनल पर आपका 40 डेज स्टडी प्लान तैयार किया गया था, जो कि दोस्तों आपका 22 मार्च से स्टार्ट हुआ था और जो कि आपका 30 अप्रैल तक चलने वाला है। जहां पर दोस्तों डेली का आपको स्टडी प्लान दिया जाता है कि कौन से दिन आपको क्या क्या सब्जेक्ट पढ़ने हैं और कितने घंटे आपको पढ़ाई करनी है। अगर दोस्तों आपने ये पूरा प्लान हमारा अच्छे से फॉलो कर लिया 40 दिन, तो दोस्तों 100% जो आपका एग्जाम वो आपका क्लियर हो जाएगा, बशर्ते आपको डेली 8 से लेकर 9 घंटे की आपको स्टडी करनी पड़ेगी। अगर दोस्तों ये वीडियो हमारा देखना चाहते हो दोस्तों डेली आपको रात को 9 बजे हमारे चैनल पर एक वीडियो प्रोवाइड कराया जाता है, जिसमें आपको नेक्स्ट डे का आपका पूरा टारगेट होता है कि कौन कौन से टॉपिक आपको पढ़ने हैं। ठीक है, अब दोस्तों बात करते हैं cbt-2 exam date के बारे में, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे बच्चों के सवाल आ रहे हैं। तो दोस्तों आपको बता दूं दोस्तों जो आपका एग्जाम होने वाला है वो आपका लेवल वाइज होगा। पहले आपका लेवल 6 का होगा, फिर लेवल 5, फिर लेवल 4, फिर लेवल 3, फिर लेवल 2। और दोस्तों बात करें कंपटीशन की, दोस्तों सबसे कंपटीशन जो है दोस्तों वो आपका लेवल 5 में है और साथ में आपका लेवल 2 में है। इन दो लेवल में आपका बहुत ज़्यादा कंपटीशन आपका है। ठीक है, अब दोस्तों बात करते हैं लेवल 6 का एग्जाम कब होगा, क्योंकि दोस्तों पहले आपको बताया गया था एक नोटिस के माध्यम से कि जो आपका लेवल 6 का एग्जाम है वो आपका मई के महीने में होने वाला है, लेकिन दोस्तों उसमें डेट आपकी नहीं दी गई थी। और दोस्तों ये पता होगा आपको जो रेलवे है दोस्तों जो भी आपके एग्जाम डेट घोषित करता है वो एग्जाम से 30 दिन पहले आपका पूरा शेड्यूल जारी कर देता है, 30 दिन पहले। तो यानी दोस्तों आज आपका 11 अप्रैल हो गया, लेकिन अभी तक आपका कोई शेड्यूल नहीं आया है। तो यानी दोस्तों इतना तो कन्फर्म है जो आपका लेवल 6 का एग्जाम है वो कम से कम आपका 10 मई से पहले आपका नहीं हो रहा है स्टार्ट। ठीक है, और दोस्तों ये भी चीज़ समझनी होगी आपको, जो लेवल 6 का आपका एग्जाम होगा दोस्तों वो आपका एक दिन में कंप्लीट नहीं होने वाला है, और साथ ही सारे लेवल के बीच में आपका कम से कम 5 से लेकर 7 दिन का आपको मिनिमम गैप दिया जाएगा। ठीक है, एक दिन क्यों नहीं होगा, जैसे मान लो दोस्तों आपने मुंबई जोन से अप्लाई किया है, तो दोस्तों मुंबई जोन का जो आपका एग्जाम है या तो एक शिफ्ट में, और अगर बच्चे ज़्यादा हो तो दोस्तों मैक्सिमम आपका 2 शिफ्ट में कंप्लीट हो जाएगा मुंबई जोन का एग्जाम। लेकिन दोस्तों ये गारंटी नहीं है कि जिस दिन आपका मुंबई जोन का एग्जाम हो उसी दिन आपका इलाहाबाद जोन का हो, उसी दिन आपका पटना जोन का हो। ठीक है, यानी कि एक दिन में सारे लेवल के आपके एग्जाम कंप्लीट नहीं हो पाएंगे सारे जोन के, यानी इसमें दोस्तों 5 से 7 दिन का समय आपका लग सकता है। ठीक है, कम से कम। तो यानी दोस्तों अगर मान लो आपका 12-13 तारीख से भी स्टार्ट होता है लेवल 6 का एग्जाम, तो कम से कम आपका 20 मई के आसपास चलने वाला है। ठीक है, और आपको पता होगा इसके बाद दोस्तों आपका बात करें 24 मई से लेकर दस जून तक। जो दोस्तों आपका एसएससी के एग्जाम करने वाले हैं सी एस एस एल वाले, टेन प्लस टू वाले, तो इस बीच दोस्तों आपका एग्जाम नहीं हो। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये एग्जाम दोस्तों आपको टीसीएस करा रही है और N T P C two exam भी आपका टीसीएस कराएगी। इसके बाद दोस्तों पूरा उम्मीद है जो आपका लेवल फाइव का एग्जाम होगा वो दोस्तों आपका दस जून के बाद ही होगा, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों आपके सारे लेवल के एग्जाम होंगे। और दोस्तों जिस जोन से आपने अप्लाई किया, जैसे मान लो आपका पाँच सौ लेवल सिलेक्शन हुआ है और आपने मान लो पटना जोन से अप्लाई किया है, तो दोस्तों आपको पेपर देने के लिए आपको पटना जोन ही जाना पड़ेगा, ठीक है। पटना में के आसपास में आपको पेपर होगा, ये नहीं कि लोकल एड्रेस पेपर आपका नहीं होगा, यानी दोस्तों आपको ट्रेवल करना पड़ेगा अच्छा खासा। यानी कि अगर मान लो पाँच दिन अगर आपका एग्जाम होता है, पाँच लेवल में आपका एग्जाम है, तो दोस्तों कम से कम आपको पाँच बार उसी शहर में आपको जाना पड़ेगा जिस जोन से आपने अप्लाई किया है, ठीक है। तो यानी दोस्तों बहुत ज़्यादा खर्चा भी आपका आने वाला है। जैसे मान लो आपने दिल्ली में रहते हो आप, ठीक है, और आपने चेन्नई जोन से अप्लाई कर दिया, तो लगभग दो दिन आपको जाने के, दो दिन आपको आने के, तो यानी कि चार, यानी कि लगभग आपके बीस दिन तो दोस्तों ऐसे ही बर्बाद हो गए आपके, अगर आपको पाँच सौ पाँच सौ लेवल में आपका अगर आपको एग्जाम देना है तो, ठीक है, बीस दिन गए आपके और साथ में आपको जो किराया लगेगा वो लग रहा, तो यानी कि दोस्तों आपका अच्छा खासा बजट आपका लगने वाला है इसमें। तो दोस्तों यही आपको जानकारी देनी थी कि दोस्तों जो आपका लेवल सिक्स का एग्जाम है, ये मान चलिए दोस्तों ये आपका पंद्रह मई के आसपास में स्टार्ट हो जाएगा, उससे एक दो एक दो दिन पहले हो सकता है, ठीक है। तो अपनी तैयारी लगातार अच्छे से करते रहें। और दोस्तों जिसका लेवल फाइव में है, थ्री में है, टू में है, तो दोस्तों उनको अभी अच्छा खासा समय आपको मिल जाएगा। तो बस अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें। और साथ दोस्तों कहना चाहता हूँ आपसे कि कहीं भी दोस्तों आप सात आठ घंटे यूट्यूब से पढ़ाई ना करें, ठीक है, क्योंकि दोस्तों सात आठ घंटे पढ़ाई करो तो उसमें आपका समय बहुत ज़्यादा बर्बाद होगा। तो जो दोस्तों मैंने आपको बुक्स बताई हैं, आप बुक्स से तैयारी करें। अगर हाँ जो चीज़ आपको समझ में नहीं आए वो चीज़ आप यूट्यूब पर जाकर देख सकते हो। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग.